हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मतलब तीन dream11 की विनिंग टीम्स देखने वाले K F C Big Bash League T twenty की जो मैच है Melbourne Renegades versus Melbourne Stars के बीच की, यानी R E N versus S T A के बीच की मैच की तीन dream11 की विनिंग टीम्स में आपको दिखाने वाला हूँ, जिससे कि आपको ऑफकोर्स आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, स्मॉल लीग जीत सकते हैं, या फिर अच्छी खासी अर्निंग तो फिक्स कर ही सकते हैं। तो इसी चलिए दोस्तों, मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया है, जो उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो आपको नीचे जो क्रिएट टीम का ऑप्शन मिलता है उस पर क्लिक करनी होगी। लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे मैं my team पर जाके एक एक करके एडिट करके आपको दिखाऊंगा किस किस को लेना है, किस किस को नहीं लेना है, कैप्टन वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं, ये सब बातें मैं आपको बताऊंगा। लेकिन दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट ज़रूर करूंगा कि अगर आपने चैनल को अब तक मेरे सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ही लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुंचते रहो, आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। चलो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। My team पर क्लिक करके पहली टीम को आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। सबसे पहले अगर देखेंगे तो कीपिंग में यहाँ पर दो ऑप्शन है, जे क्लार्क और एस हार्पर। दोनों का परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहा है, तो इसीलिए मैंने पहली टीम में डिसाइड किया है इन दोनों को साथ में लेने का। इससे हमारी टीम और भी ज़्यादा मजबूत बनने वाली है। बैटिंग पर चलते हैं तो आरन फिंच का अगर पिछले दो तीन मैचेस का परफॉर्मेंस देखा जाए तो इतना कुछ खास तो नहीं है, फिर भी मैं इनको छोड़ने का रिस्क पहले टीम में नहीं लेने वाला हूँ। उसके बाद जे वेल्स का भी परफॉर्मेंस ठीक ठाक रहा है, तो इनको भी मैं अभी के टीम में ज़रूर ले लूँगा। एच कार्टराइट का परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, इनको ले लूँगा। टी फ्रेशर रोजर का भी परफॉर्मेंस अच्छा रहा है तो इनको भी ले लूँगा। तो कुल मिला के चार बल्लेबाजों को इस टीम में मैं ले रहा हूँ और दो कीपर ऑलरेडी ले चुका हूँ। ऑलराउंडर पर चलते हैं तो यहाँ पर दो ही ऑप्शन है आपके पास, ज़्यादा से ज़्यादा बी वेस्टार है और एक सदरलैंड है। नीचे जो दो, दो तीन और ऑप्शन है इनको अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हैं, लेकिन मैं फ़िलहाल इन दोनों को ही लेने वाला हूँ इस टीम में, क्योंकि मुझे तीन गेंदबाज लेना ज़रूरी है और क्योंकि तीन गेंदबाज लेना कंपल्सन है, तो वहाँ पर इसी वजह से मेरे पास चार बैट्समैन, दो कीपर और अब दो ऑलराउंडर, तो आठ हमारे प्लेयर हो चुके हैं। अब गेंदबाजी की बात कर ले तो कुल्टर नाइल को ड्रॉप करना मुश्किल है दोस्तों, इनको ले लूँगा, टी स्टेवर्ट को भी ले लूँगा और एल हैचर को लूँगा। तीनों का परफॉर्मेंस अगर देखेंगे तो काफ़ी शानदार बढ़िया रहा है। यहाँ पे इसकी वजह से के रिचर्डसन मेरे ड्रॉप होने वाले हैं। झंपा का पिछले कुछ मैचेस में परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं रहा, एलवुड का भी पिछले दो तीन मैचेस में परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं रहा, लेकिन फिर भी हम इनको ऐसे नहीं कि नहीं ले, हम कहीं भी नहीं नहीं लेंगे, या हम कहीं ना कहीं इनको लेने की पूरी कोशिश करेंगे, लेकिन फिलहाल इस टीम में उनको हम नहीं लेंगे। अभी देख लेते हैं दोस्तों, यहाँ पर पिच की बात करें तो बैटिंग पिच रहने वाला है और पेस अटैक मतलब गेंद बल्लेबाज फास्ट गेंदबाजी के लिए अच्छा रह सकता है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया में है दोस्तों तो ये फास्ट गेंदबाजी के लिए मोस्टली ज़्यादा रहेंगे अच्छा। एवरेज टोटल की बात करें तो एक सौ सत्तावन का भी है। अभी नेक्स्ट पर क्लिक कर लेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम कैसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे शुरुआत में ही वेबस्टर को 22 परसेंट से भी ज़्यादा लोगों ने कैप्टन बनाया, सदरलैंड को वाइस कैप्टन बना रहा है ज़्यादा लोगों ने। तो मैं शुरुआत में कोई रिस्क नहीं लेना चाहता हूँ और इन्हीं के साथ जाना चाहता हूँ। फिर से एक बार टीम प्रीव्यू करते हैं। सबसे पहले तो देखेंगे मेरे पास काफ़ी हटके टीम बनी है, दो कीपर है जे क्लार्क और एस हार्पर, दोनों को अच्छा परफॉर्मेंस रहा है तो इसलिए साथ में लिया है। बैटिंग की बात करें फिंच, जे वेल्स, कार्टराइट है और टी फ्रेशर रोजर भी है। ऑलराउंडर्स में मेरे पास वेबस्टर भी है, मेरे पास यहाँ पर सदरलैंड को भी ले रहा हूँ। गेंदबाजी में मेरे पास कुल्टर नाइल भी है, हैचर भी ले रहा हूँ और स्टेवर्ट्स को भी इस टीम में शामिल करता हूँ। तो इस तरह से टीम तो मेरी काफ़ी गजब की बनी है और मैंने यहाँ पर थोड़ा रिस्क भी लिया है क्योंकि मैंने जो रिचर्डसन, झंपा वगैरह गेंदबाज नहीं लिए, वुड भी नहीं लिया है, तो थोड़ा रिस्की है। लेकिन दोस्तों मुझे लगता है ज़्यादा फ़ायदा कराने वाली टीम बन सकती है, तो इसलिए इस टीम को ज़्यादा से ज़्यादा दो चार बड़ी बड़ी लीगों के लिए यूज़ कर लीजिएगा, ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर लीजिएगा, काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। आप ग्रैंड लीग जीत भी सकते हैं या फिर अच्छी खासी अर्निंग भी कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो इस टीम को स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि इतनी बुरी भी टीम नहीं है कि आप इसे यूज़ ना करें, कर सकते हैं दोनों लीगों के लिए। लेकिन ग्रैंड लीग पहले उस पर जोर दीजिएगा क्योंकि वहाँ पे आपको जीतना, आपको जिताना मेरा एम है। दो चार चार पाँच छः बार अभी तक मैंने काफ़ी करीब जा चुका हूँ और काफ़ी करीब जाकर हम हाँ जीतते जीतते रह गए, लेकिन आ, हमें आ, हमारा एम वही है, मोटिव वही है कि हमें एक ग्रैंड लीग हमें जीतना ही जीतना है। बात करते कैप्टन की, तो वेबस्टर को इस टीम का कैप्टन बना रहा हूँ, सदरलैंड को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों के दोनों बेस्ट फॉर्म में चल रहे हैं और बैटिंग और बॉलिंग दोनों में आपको अच्छा परफॉर्मेंस करके डबल पॉइंट दे सकते हैं, तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। इस टीम को क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम में आपको दिखा देता हूँ जो कि और भी हटके बनाई है मैंने। ऑफकोर्स यहाँ पे शुरुआत में ही देख सकते हैं हार्पर को मैंने ड्रॉप कर दिया है, जे क्लार्क को ही रखा है मैंने टीम में ताकि मेरे पास ज़्यादा ऑप्शन आगे दूसरे जगह पे बन सके। यहाँ पर बात करें तो एरन फिंच के साथ साथ गप्टिल को मैंने इस टीम में ले लिया, जे वेल्स को मैंने बताया था जैसे कि पिछले कुछ मैचेस में ठीक ठाक परफॉर्मेंस था तो उनको ड्रॉप करके मैंने एच कार्टराइट को रहने दिया है और गप्टिल को यहाँ पर शामिल कर लिया है। इसके अलावा अगर मैं अगली टीम में और कुछ ना कुछ चेंजेस ज़रूर करने की कोशिश करूंगा, लेकिन फिलहाल मेरे पास तीन ही बैट्समैन रहने वाले हैं। ऑलराउंडर पर चलते तो वही दो ऑलराउंडर है, वेबस्टर और सदरलैंड। अगर आप चाहें तो फिर से बता दूँ, क्रेमे क्राइटली, हिंचे लाइफ, और यहाँ पर केल केलफ्टा, इन दो तीनों में से किसी को भी आप लेना चाहे तो ज़रूर ले सकते हैं। फिलहाल मैं तो नहीं लेने वाला हूँ क्योंकि इन दोनों को छोड़ के बाकी किसी और को लेना मुझे लगता नहीं अच्छा रहेगा। आपको अगर चेंज करना है तो आप कर सकते हैं। बैटिंग ऑलराउंडर के बाद गेंदबाजी की बात करें तो इस टीम में मैं सबसे ज़्यादा गेंदबाज ले रहा हूँ, पाँच गेंदबाजों के साथ जा रहा हूँ। के रिचर्डसन है, ए झम्पा है, दोनों को मैंने पिछली टीम में नहीं लिया था, दोनों को ले रहा हूँ। कुल्टर नाइल को भी नहीं छोड़ने वाला मैं कहीं पे, एलवुड है और टे स्टीवर्ट रोजर को भी मैंने इस टीम में ले लिया। तो इस तरह से पांच ऐसे गेंदबाज है जो कि आपको अच्छी खासी गेंदबाजी करके विकेटें निकाल के दे सकते हैं, जिससे आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है और इसी वजह से आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग फिक्स कर सकते हैं। चलिए दोस्तों फिर से नेक्स्ट पर क्लिक करना है और देखना है कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बनाए। तो यहाँ पे मैं इस टीम का कैप्टन जहाँ पे थोड़ा हट के सोच रहा हूँ, एक टी स्टेवर्ट को गेंदबाज है जो काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस करे, इनको कप्तान बनाने जा रहा हूँ, तो वही वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ एच कार्टराइट। जी हाँ दोस्तों, दोनों थोड़े हट के कप्तान और वाइस कैप्टन है, लेकिन ज़रूर बनाएगा इसी तरह से काफ़ी फ़ायदा हो सकता है आपको। प्रीव्यू करते हैं सबसे पहले। अगर बात करते हैं कीपिंग में तो जे क्लार्क है मेरे पास, बैटिंग में गप्टिल को ले लिया है, एरन फिंच को ले लिया है, एच कार्टराइट को ले लिया है। अगर बात करें ऑलराउंडर में वही रहने वाले वेबस्टर और सदरलैंड, इसके अलावा किसी और को मैं नहीं लेने वाला हूँ। आपको अगर चेंज करना है तो आप ज़रूर कर सकते हैं। अगर बात करें गेंदबाजी में मेरे पास पांच गेंदबाज है, रिचर्डसन है, कोल्टर नाइल है, झम्पा है, उसके अलावा एलवुड और टे स्टेवर्ट को भी मैंने इस टीम में वापस ले लिया है। तो काफ़ी बढ़िया है गेंदबाजी, अगर देखेंगे तो काफ़ी पक्की है, कोई भी विकेट ले ले आपको फ़ायदा ज़रूर करा के देने वाले हैं। तो इसीलिए यहाँ पर थोड़ी हटके, आपने देखा भी होगा दोस्तों, जो भी टीमें ग्रैंड लीग जीतती है, अगर वो अगर आप स्टैट्स में जाके देखते हैं तो ऐसी अटपटी सी टीमें रहती है जिसमें कुछ ना कुछ अलग किया होता है। तो इसीलिए यहाँ पर पांच गेंदबाजों के साथ जा रहा हूँ, जिसे हंड्रेड परसेंट चांसेस है आपके ग्रैंड लीग जीतने के। टी स्टेवर्ट जो अच्छे खासे गेंदबाज है, बहुत ही बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं, काफ़ी कंसिस्टेंटली अच्छी विकेटें ले रहे हैं, तो इनको कैप्टन बना रहा हूँ। और कार टाइट का भी परफॉर्मेंस कंसिस्टेंटली अच्छा रहा है पिछले दो चार मैचेस की बात करें तो, इसीलिए इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। फिर भी अगर आप यहाँ पर चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं, उल्टा करना चाहे तो भी कर सकते हैं। टी स्टेवर्ट को वाइस कैप्टन और कार टाइट को कैप्टन भी आप बनाना चाहे तो बना सकते हैं, लेकिन मैं इसी तरह से रखूँ रखूँगा। और साथ ही साथ अगर आप इस टीम में भी इसी तरह से रखते हैं तो आप तीन टीमों से अगर ज़्यादा टीमें लगाते हैं, I hope आप लगाते ही होंगे, तो आप कहीं ना कहीं एच कार्टराइट को कप्तान बना सकते हैं। जो क्लार्क भी आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन रहने वाला है दोस्तों। तो अभी फ़िलहाल इस टीम को भी मैं फिर से कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए तो हंड्रेड परसेंट यूज़ करना ही करना है। मतलब आपको इस टीम पे भी ज़्यादा से ज़्यादा बड़ी बड़ी टीमें लगानी है, लेकिन स्मॉल लीग के लिए ना यूज़ करें ऐसा भी नहीं कहूँगा मैं। इस टीम को स्मॉल लीग के लिए भी ट्राई करना चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए हंड्रेड परसेंट यूज़ करना है। ये टीम आपको जीता भी सकती है या फिर अच्छी खासी अर्निंग तो फिक्स करा के दे ही सकती है। बात करते हैं इस टीम को क्लोज करने की, सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से बनी है।
तीसरी और आखिरी टीम की अगर बात करें तो मैंने यहाँ पर जे क्लार्क को ड्रॉप करके हार्पर को ले लिया है। जी हाँ दोस्तों, हार्पर के बाद मेरे पास पांच बल्लेबाज रहने वाले हैं, एरन फिंच, जे विल्स, गप्टिल को मैंने इस बार ड्रॉप कर दिया है, कार्टराइट, उसके बाद N Larkin, T Fletcher Roger. तो इस तरह से पांच ऐसे गेंदबाज ले, बल्लेबाज ले रहा हूँ जो कि काफ़ी अच्छा और धमाकेदार परफॉर्मेंस कर सकते हैं, जिससे आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग तो फिक्स कर सकते हैं। ऑलराउंडर्स की बात करें तो यहाँ पे थोड़ा रिस्क लेने जा रहा हूँ, सदरलैंड को ड्रॉप कर रहा हूँ, वेबस्टर को ले रहा हूँ। थोड़ा रिस्की है, लेकिन अगर आप रिस्क नहीं लेना चाहे तो आपको एक बल्लेबाज कम करना होगा और आप दोनों ऑलराउंडर को वापस ले सकते हैं। अगर बात करें दोस्तों यहाँ पे गेंदबाजी की, तो गेंदबाजी में भी मेरे पास चार ऑप्शन रहने वाले। के रिचर्डसन को ले, ले मैं ले रहा हूँ, एडम जंपा जैसे कि मैं बता रहा था आपको एक ही जगह पर लेना चाहिए, मेरे ख्याल से पिछले कुछ मैचेस में काफ़ी ख़राब परफॉर्मेंस रहा है। तो दोस्तों मोस्टली उनको मैं नहीं लेने वाला, एक जगह पे ले चुका हूँ, कोल्टर नाइल को ले रहा हूँ, टी स्टुअर्ट को फिर से ले रहा हूँ और हार्चर को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो इस तरह से चार ऐसे गेंदबाज मैं ले रहा हूँ जो कि अच्छी खासी गेंदबाजी करके विकेटें लेके दे सकते हैं। यहाँ पर एल डी मुडी को अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हैं, परफॉर्मेंस इतना बुरा उनका नहीं रहा है, अगर एक आध जगह पे आप लेना चाहें तो ज़रूर ले सकते हैं। तो अब चलते हैं फिर से नेक्स्ट के पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं टीम मतलब किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना है और उसके बाद प्रीव्यू कर लेते हैं एक बार फिर से। सबसे पहले तो यहाँ पर थोड़ा अलग सोचा है मैंने, कुल्टर नाइल पिछले कई मैचेस से बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं, इनको कैप्टन और टी फ्रेशर रोजर को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। काफ़ी कम लोग हैं जिन्होंने दोनों पर भरोसा किया, लेकिन हम ज़रूर करने वाले, जिससे हमें काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। अगर बात करें यहाँ पर मैंने बात कीपर लिया है हार्पर को, उसके अलावा किसी और को नहीं ले रहा हूँ। दोस्तों आपको याद होगा पहली टीम में मैंने हार्पर और क्लार्क दोनों को लिया था, दूसरी टीम में क्लार्क को लिया हूँ, इस टीम में हार्पर को ले रहा हूँ। मतलब अगर दोस्तों दोनों अगर अच्छा खेलते हैं तो पहली टीम को फ़ायदा होगा, क्लार्क अच्छा खेलते हैं तो पिछली टीम को फ़ायदा होगा और हार्पर अगर अच्छा खेलते हैं तो इस टीम को फ़ायदा होगा। मतलब कुछ भी हो जाए कीपिंग में हमारे पॉइंट कहीं भी जाने वाले नहीं है। अगर बात करें तो जहाँ पर बल्लेबाजी में मेरे पास पांच बल्लेबाज है, आरन फिंच है, जे वेल्स है, एच कार्टराइट है, एन लार्किन है, टी फ्रेशर रोजर है। तो यहाँ पर पांच बल्लेबाज इसीलिए दोस्तों कोई भी अच्छा परफॉर्मेंस करे यहाँ पे भी आपको पॉइंट फिक्स मिलने वाले, बैटिंग में आपके पॉइंट कहीं भी जाने वाले नहीं है। तो यहाँ पर इसीलिए पांच बल्लेबाजों के साथ मैं इस टीम में जाने रहा हूँ। हाँ, इससे एक रिस्क बड़ी है कि मैं सदरलैंड को मुझे ड्रॉप करना पड़ा है, लेकिन वेबस्टर में जब मेरे पास वैसे की वैसे है, वेबस्टर को मैं ड्रॉप नहीं करने वाला हूँ। तो कुल मिला के ये अच्छे खासे है दोस्तों, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में आपको अच्छे खासे पॉइंट दिला सकते हैं। गेंदबाजी की बात कर लूँ तो यहाँ पर के रिचर्डसन है, कुल्टर नाइल है, हार्चर है और स्टेवर्ट भी, टी स्टेवर्ट को भी मैंने इस टीम में रखा है। यानी ये टीम और भी ज़्यादा हटके बनी है दोस्तों। और यहाँ पे देख सकते हैं पांच बल्लेबाज चार गेंदबाज, एक ही ऑलराउंडर और एक ही कीपर। तो कुल मिला के ये और भी ज़्यादा हटके टीम बनी है और इसके भी काफ़ी ज़्यादा चांसेस है ग्रैंड लीग जीतने के। जी हाँ दोस्तों, इस टीम के भी काफ़ी ज़्यादा चांसेस है ग्रैंड लीग जीतने के, जिससे आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं और आप अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। इस टीम पर भी ज़्यादा से ज़्यादा बड़ी बड़ी लीगें लगाइएगा, काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा करा के दे सकती है, अच्छी खासी अर्निंग तो फिक्स करके दे सकती है, कुछ ना कुछ जीता भी सकती है। स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ करना चाहे तो कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन पहले ग्रैंड लीग के बारे में सोचिएगा। अगर बात करें कैप्टन और वाइस कैप्टन की तो कुल्टर नाइल को कैप्टन बना रहा हूँ, टी फ्रेशर रोजर को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। कुल्टर नाइल ने पिछले चार पाँच मैचेस अगर देखें तो कंसिस्टेंटली बढ़िया परफॉर्मेंस किया है, काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस किया है। और सबसे बड़ी बात तो ये है दोस्तों कि ये अगर गेंदबाजी तो कर ही लेते, साथ ही साथ ये बैटिंग में भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, बैटिंग में भी इनको काफ़ी अच्छी बैटिंग आ सकती है, तो इसीलिए यहाँ पर मैं इनको कैप्टन बना रहा हूँ। और वाइस कैप्टन की बात करें तो फ्रेचर फ्रेशर ने भी काफ़ी अभी तक अच्छा इम्प्रेसिव किया है परफॉर्मेंस, तो इनको भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ बनाना काफ़ी फ़ायदेमंद होने वाला है, तो इसीलिए यहाँ पर इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। तो कुल मिला के टीम काफ़ी बढ़िया है। ऑफकोर्स आपको इसे बड़ी लीगों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करना है, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ करना है। इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं। और आपको एक ही बात बताना रह गया यहाँ पर, सदरलैंड या फिर कार्टराइट या फिर फ्रेशर की जगह पे अगर आप जे क्लार्क को कहीं ना कहीं वाइस कैप्टन या कैप्टन बनाना चाहे तो बना सकते हैं। वो मेरे से यहाँ पर कहीं पे भी बनाए नहीं गए हैं, वो एक मुझे थोड़ा गलत लगा है। लेकिन क्योंकि ये सभी जो मैंने बनाया वो भी काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, ऐसा नहीं कि ये ख़राब है, लेकिन मुझे चाहिए है कि मैं क्लार्क को भी कहीं ना कहीं कैप्टन बनाना चाहता था। तो चलिए दोस्तों, अभी आ, आ, अभी के लिए इतना ही। I hope आपको वीडियो ज़रूर पसंद आएगा, और अगर, अगर पसंद आए तो इसे लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुँचते रहे, आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। साथ ही साथ टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पे जाके उसे ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए, ताकि कुछ भी चेंजेस रहते तो आपको बता सकूँ किसे ड्रॉप किया है, उसके जगह किसको ले सकते हैं, या फिर कुछ और अपडेट रहते तो वो भी मैं आपको बता सकता हूँ। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद और गुड बाय।